नमस्कार, मैं Nainaram Chaudhary, team physics CLC Sikar। तो बेटा आज हम माइनर टू जो आपके हुआ है तेईस जुलाई को, उसका हम फिजिक्स का सॉल्यूशन करने वाले हैं। आशा है पेपर आपका अच्छा हुआ होगा। अब आपके जितने भी डाउट रहे हैं वो आपके इस सॉल्यूशन से जो है वो आशा करता हूँ दूर हो जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं हम पहले सवाल से। हमारा पहला क्वेश्चन है, आपको बोला है कि एक 0.2 केजी की एक बॉल है जो 45 डिग्री एंगल पर आ रही है और वापस 90 डिग्री एंगल पर जा रही है ओरिजिनल इंसिडेंट से। इसका मतलब 45 से आएगी, 45 से इधर वापस आएगी। तो हमें पूछा है बताओ इसके मोमेंटम में कितना चेंज आएगा, इसके संवेग में कितना परिवर्तन होगा। तो सिंपल सा सवाल है, हम क्या करेंगे इसका देखो यहां से इसका संवेग अगर हम कैलकुलेट करें, ये इसका प्रारंभिक संवेग, तो देखो बेटा P इनिशियल जो है इसका वो आपके हो जाएगा 0.2 इंटू इस गेंद की स्पीड है 25, तो ये आपके पास मोमेंटम आ गया बेटा 5 किलोग्राम मीटर पर सेकेंड। ये मोमेंटम आ गया इनिशियल। और फाइनल भी अगर आप देखेंगे तो फाइनल भी आपके इतना ही रहेगा, 0.2 इंटू पच्चीस, पाँच किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड। अब देखो प्रारंभिक इस दिशा में है 5, अंतिम इस दिशा में 5, तो हमें इसके घटक करने पड़ेंगे। यहां से इसका ये वाला घटक होगा माइनस पाँच कोस पैंतालीस और इसका ये वाला घटक हो जाएगा प्लस का पांच कोस पैंतालीस। तो अब देखिए, और इसका एक घटक बेटा ये हो जाएगा माइनस सॉरी पांच साइन पैंतालीस और इसका भी ये घटक हो जाएगा आपके पांच साइन पैंतालीस। जरा ध्यान से देखें बेटा, इस दिशा के अंदर इस डायरेक्शन में आपका मोमेंटम चेंज नहीं हो रहा, जबकि इस डायरेक्शन में मोमेंटम पहले इधर था फिर इधर था, इसीलिए मैंने इसको माइनस लिखा और इसको प्लस लिखा है। सर ने आपको बताया होगा क्लासरूम में कि आप अपोजिट डायरेक्शंस अगर होती हैं तो किसी एक को आपको प्लस मानना है और किसी एक को माइनस मानना है। तो हमने इनिशियल को माइनस ले लिया और फाइनल को हमने प्लस ले लिया। तो बेटा अब हम चेंज इन मोमेंटम कैलकुलेट कर लेते हैं। फाइनल कितना है पांच कोस पैंतालीस, पांच बटा रूट दो, इसमें से माइनस करना है, माइनस का पांच बटा रूट दो, ठीक है। तो यहां से जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा आपके दस बटा रूट दो और दस बटा रूट दो का मतलब पांच रूट दो, आपका ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। देखिएगा, अगला सवाल क्या कहता है, फाइंड आउट ट्रू स्टेटमेंट, सत्य कथन हमें पहचानना है। पहला ऑप्शन दे रखा है we can produce a single isolated force, हम केवल एक बल उत्पन्न कर सकते हैं। बिल्कुल ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जब भी हम कोई फोर्स लगाते हैं, जब भी हम कोई फोर्स लगाएंगे किसी ऑब्जेक्ट पर, जब भी हम बल लगाएंगे तो क्रिया के लिए हमेशा एक प्रतिक्रिया बल उपस्थित रहेगा। इसका मतलब हम अगर बल लगा रहे हैं, हम अगर क्रिया बल लगा रहे हैं तो वापस एक उसका क्या होगा, प्रतिक्रिया बल जो है वो वहां पर उपस्थित रहेगा। तो ये जो है वो आपके असत्य कथन हो गया, हमें सत्य कथन पहचानना है। तो पहला स्टेटमेंट तो सत्य नहीं है। अगला देखिए, action reaction law is applicable on both the states, rest में हो चाहे मोशन में हो, ऑब्जेक्ट चाहे विराम अवस्था में हो चाहे गतिमान अवस्था में हो, दोनों के लिए आप क्रिया प्रतिक्रिया नियम जो है वो लागू कर सकते हैं। बिल्कुल सही है, क्योंकि वही कहानी है, प्रत्येक क्रिया के लिए एक प्रतिक्रिया होगा, चाहे वो वस्तु विराम अवस्था में रहे चाहे वो गतिमान अवस्था में रहे। तो ये स्टेटमेंट सही है। तीसरा स्टेटमेंट देखते हैं, क्रिया प्रतिक्रिया कभी भी एक दूसरे को निरस्त नहीं करते हैं। बिल्कुल सही बात है, क्रिया प्रतिक्रिया action reaction never cancel each other. क्यों नहीं करते? क्योंकि एक्शन और रिएक्शन हमेशा टू डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स पर लग रहे हैं, दो अलग-अलग ऑब्जेक्ट्स पर लगते हैं, इसलिए कभी भी एक दूसरे को कैंसिल नहीं करते। इसका मतलब थर्ड ऑप्शन भी सही है। तो आपके चौथा ऑप्शन क्या लिख रखा है, दो व तीन दोनों सही, तो इसका मतलब दो और तीन, टू एंड थ्री, तो ऑप्शन नंबर आपका फोर जो है वो सही हो जाएगा इसके अंदर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको बोला है कि ये दो किलोग्राम की वस्तु है और ये पांच किलोग्राम की वस्तु है। एक बार हमने क्या किया, एक बार हमने इस टू केजी पर फोर्स इधर से लगा दिया और जिसकी वैल्यू आपको दे रखी है थर्टी फाइव न्यूटन, ठीक है। फिर इसी थर्टी फाइव न्यूटन को इधर से लगा दिया। अब सवाल पूछा कि बताओ जब आप थर्टी फाइव न्यूटन यहां लगा रहे हो तब यहां पर कितना प्रतिक्रिया एक्स, कितना आपके नॉर्मल रिएक्शन लग रहा है और यहां पर कितना नॉर्मल रिएक्शन लग रहा है, उन दोनों का रेशियो। तो देखिए सबसे पहला कॉन्सेप्ट है, हम इस सिस्टम का एक्सीलरेशन कैलकुलेट करेंगे, त्वरण हम ज्ञात करेंगे इस सिस्टम का। तो त्वरण कैसे ज्ञात होगा, कुल बल, पूरे सिस्टम पर कुल बाह्य बल। तो इस पूरे सिस्टम पर कुल बाह्य बल लग रहा है पैंतीस न्यूटन और इसका कुल द्रव्यमान है आपके पांच प्लस दो सात, तो ये आपके आंसर आ जाएगा पांच मीटर पर सेकंड स्क्वायर। और कि सर इस केस में, बेटा इस केस में भी त्वरण तो सेम ही होगा, बस त्वरण की दिशा इस तरफ होगी, ए बराबर पांच। अब हम बात करते हैं इस एन वन को कैलकुलेट करने के लिए। तो एन वन को कैलकुलेट करने के लिए हम एम का भी एफबीडी बना सकते हैं और हम इस कैपिटल एम का भी एफबीडी बना सकते हैं। तो जो सबसे आसान है वो हम बनाते हैं इस कैपिटल एम का एफबीडी। तो जब हम कैपिटल एम का एफबीडी बनाएंगे जिसका मास पांच किलोग्राम है, तो आप ध्यान से देखिए इस कैपिटल एम पर ये एम के द्वारा एक नॉर्मल रिएक्शन इधर से लगाया जा रहा है और इस एन के कारण ही तो ये इधर जा रहा है। तो हम लिखेंगे एन बराबर M A according to Newton second law. तो बेटा एन वन की वैल्यू आ गई आपके पांच इंटू पांच, पांच इंटू पांच दैट इज ट्वेंटी फाइव। फिर हम यहां की बात करेंगे तो अब हम यहां पर इस बार इस m का एफबीडी बनाएंगे। इस m का अगर एफबीडी बनाएं तो यहां पर इस m पर जो कि दो किलोग्राम का है इस पर लग रहा है n, अगेन n की वैल्यू m इंटू ए, m मतलब दो, a मतलब पांच, तो ये आ गया दस। और बेटा पच्चीस बटा दस को जब हम सोल्व करेंगे तो आपके आंसर आ जाएगा पांच बटा दो, तो इसका आपके ऑप्शन हो जाएगा सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। अगले सवाल पर बढ़ते हैं। देखो बहुत ही बढ़िया सवाल है ये। Find out tension force at a distance two centimetre from this end. देखिए सिंपल सा सवाल है, आपने इस स्ट्रिंग के इस एंड पर पचास न्यूटन का फोर्स लगाया है, टोटल लेंथ टेन सेंटीमीटर है, स्ट्रिंग का टोटल जो मास है, मतलब इस बार स्ट्रिंग मासलेस नहीं है, इस लिखा हुआ है साफ साफ, string placed on smooth horizontal surface and string has uniform mass, string पर द्रव्यमान एक समान रूप से फैला हुआ है। तो इसका फॉर्मूला होता है बेटा टेंशन का F one minus X upon L. यहां एक्स क्या है, एक्स उस सिरे से दूरी है जहां पर आप बल लगा रहे हो, तो ये हमें दे रखा है। तो देखिए टी बराबर एफ का मान पचास, एक माइनस एक्स का मान दो, और एल क्या है सर, एल बेटा कुल दूरी है, कुल इसकी लंबाई है उस स्ट्रिंग की, तो दो बटा दस। तो यहां से टी बराबर पचास, एक माइनस एक बटा पांच, ये बन जाएगा आपके चार बटा पांच, और जब इसको सोल्व करेंगे तो बेटा वैल्यू आ जाएगी आपके चालीस न्यूटन। ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है वो आपके सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। ये भी बढ़िया सवाल है, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। एस वन व एस टू स्प्रिंग तुला के पाठ्यांकों का अनुपात ज्ञात करना है। Find out ratio of reading of spring balance S one and S two. देखिएगा क्या कॉन्सेप्ट है इसमें, ये पूरा का पूरा अभी जो है वो इक्विलिब्रियम में है, पूरा सिस्टम अगर इक्विलिब्रियम में है तो बेटा फाइव केजी पर इधर फोर्स लग रहा है फिफ्टीन न्यूटन। ओके, अब देखिएगा इस स्प्रिंग का मान लो स्प्रिंग कांस्टेंट के टू है और इसका स्प्रिंग कांस्टेंट के वन है, और मान लेते हैं इस स्प्रिंग में जो इंक्रीमेंट हुआ लेंथ में, जो इसकी लंबाई में चेंज हुआ वो एक्स टू और इसकी लंबाई में चेंज हुआ एक्स वन। तो देखिए कहानी क्या बनेगी इस तरह से, ये स्प्रिंग, फिर ये स्प्रिंग और ये एम जी। अब जरा ध्यान से देखें, नीचे की तरफ पचास लग रहा है तो जाहिर सी बात है वापस इधर ये जो के टू एक्स टू है ये भी पचास लगेगा, बिल्कुल सही बात है सर। फिर देखिएगा इस जगह पर ये स्प्रिंग नीचे वाली यहां पर नीचे की तरफ लगाएगी के टू एक्स टू, स्प्रिंग अपने दोनों दिशाओं में बल लगाती है क्योंकि स्प्रिंग की लंबाई में परिवर्तन हो रहा है, तो के टू एक्स टू ऊपर लगेगा, के टू एक्स टू नीचे लगेगा, और एक बेटा यहां पर भी के वन एक्स वन ऊपर की तरफ लगेगा। अब देखिएगा के टू एक्स टू की वैल्यू कितनी है पचास, के टू एक्स टू की वैल्यू कितनी है पचास, तो बेटा जब ये इक्विलिब्रियम में है तो के वन एक्स वन की वैल्यू भी कितनी होगी पचास होगी। इसका मतलब आपके स्प्रिंग बैलेंस, स्प्रिंग बैलेंस की जो रीडिंग होती है वो एक्चुअल में के वन एक्स वन ही होती है बेटा। तो के वन एक्स वन बटा के टू एक्स टू क्या आ गया बेटा, एक रेशियो वन रेशियो वन आ गया। तो इस टाइप के सवाल में हमेशा ध्यान रखना है कि आपका जो ऑप्शन है मोस्टली उसमें क्या रहेगा, वन रेशियो वन रहेगा। और ध्यान रखना है स्प्रिंग क्या है, मासलेस है, अगर स्प्रिंग मासलेस नहीं होगी तो उस केस में रेशियो ऐसा नहीं आएगा, हमें उसको एफबीडी निकाल के अलग से सोल्व करना पड़ेगा। ये देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, आपको बोला है ए बी सी तीनों का मास आपको दे रखा है वन के जी, टू के जी और थ्री के जी, और हमें पूछा है बताओ इस सिस्टम का जो है वो एक्सीलरेशन कितना है। तो जाहिर सी बात है हम एक बार देख लेते हैं कि सर इधर कितना टोटल फोर्स लग रहा है। तो देखिए बेटा ये तीन के जी है तो एम जी साइन थीटा, तो तीन एम जी और साइन तिरपन, तो देखिए ये बन गया तीस, साइन तिरपन की वैल्यू आपके होती है चार बटा पांच, तो ये बन गया आपके चौबीस न्यूटन, इधर लग गया चौबीस न्यूटन। देखते हैं इधर ये कितना लगा रहा है, again M G sine theta लगाएंगे अपन, इसका मान दे रखा है तीन, तीन इंटू दस इंटू साइन सैंतीस, साइन सैंतीस होता है तीन बटा पांच, तो यहां से देखिए पांच दूनी दस, छह और अठारह, ये आ गया अठारह न्यूटन। तो अब देखिए चौबीस न्यूटन वाला बल ज्यादा हो गया, ट्वेंटी फोर, जाहिर सी बात एटीन से ज्यादा है, तो एक्सीलरेशन क्या आएगा, एक्सीलरेशन आएगा गुरुजी नेट फोर्स, नेट फोर्स क्या है twenty four minus eighteen divide by total mass. Total mass कितना है वन के जी, टू के जी, थ्री के जी, कितना बन गया सिक्स, तो six by six that is one metre per second square, और वो इस डायरेक्शन में, ये इधर आएगा बेटा वन मीटर पर सेकंड स्क्वायर दोनों, और ये बेटा थ्री के जी का object one metre per second square से ऊपर की तरफ चलेगा। यहां पर किसी प्रकार का कोई फ्रिक्शन नहीं दे रखा हमें। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर सेवन। आपको बोला है कि एक ट्वेल्व के जी का जो है मंकी है, बंदर है, वो यहां पे ऊपर की तरफ चढ़ेगा। अब ये घिरनी जो है वो दरमियान रही थे, बोला है कि 16 किलोग्राम के यहां पर जो है वो बनानाज यहां पर रखे हैं, तो ये कितने अधिकतम त्वरण से ऊपर की ओर जाए, कितने मैक्सिमम एक्सेलरेशन से ऊपर की ओर जाए ताकि ये केले जो है वो सतह को ना छोड़े। तो इस केस में सोल्व करते समय हम एक्सट्रीम कंडीशन लेंगे। एक्सट्रीम कंडीशन हम क्या लेंगे कि सर यहां पर इसमें टेंशन फोर्स क्रिएट होगा, फिर इधर टेंशन फोर्स क्रिएट होगा, फिर इधर टेंशन फोर्स क्रिएट होगा और फिर इधर टेंशन फोर्स क्रिएट होगा, और इस मंकी का एमजी डाउनवर्ड लग रहा है। तो देखिएगा एक्सट्रीम कंडीशन में ये टी और इसका एमजी आपस में इक्वल होंगे, तो टी बराबर एमजी, अगर मैं टी बराबर एमजी करूं तो बेटा टी की वैल्यू आ गई आपके 160 न्यूटन, टेंशन फोर्स की वैल्यू आ गई आपके 160 न्यूटन। अब हम बात करते हैं इस बंदर के लिए। तो बेटा बंदर का अगर मैं एफबीडी बनाऊं, तो बेटा बंदर का अगर हम एफबीडी बनाएं तो बंदर पर लग रहा है ऊपर की तरफ टी, नीचे की तरफ लग रहा है एमजी, और ये बंदर जा रहा है ऊपर की तरफ मान लो किसी ए एक्सीलरेशन से, तो इस पर नेट फोर्स ऊपर की तरफ हो जाएगा according to Newton second law M A. तो बेटा क्या इक्वेशन बनी, इक्वेशन बनी सर टी माइनस एम जी बराबर एम ए।
ओके, तो टी का मान, सर टी का मान हमने कैलकुलेट कर लिया एक्सट्रीम कंडीशन से 160 माइनस एम जी, एम जी की वैल्यू 120, इस बार बंदर का द्रव्यमान बेटा 12 किलोग्राम है तो ये एम जी 120 होगा, ये एम जी 160 था, तो 160 माइनस 120 बराबर बंदर का द्रव्यमान 12 इंटू ए, तो यहां से बेटा आ जाएगा 40 बटा बारह, और 40 बटा बारह मतलब आगे आपके दस बटा तीन, दस बटा तीन ऑप्शन नंबर थर्ड जो है वो आपके करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन देखिए, आपको कैलकुलेट करना है find out extension in spring, इस स्प्रिंग में कितना एक्सटेंशन हुआ। तो देखिएगा कोई फ्रिक्शन नहीं है यहां पर, तो जाहिर सी बात है ये ऑब्जेक्ट इस तरफ मोशन करेंगे। तो हम सबसे पहले ऐसे सवालों में सबसे पहले हम एसिलेशन ऑफ सिस्टम निकाल लेते हैं भैया। तो acceleration of system net force divide by total mass. क्या है net force? Sir net force है टू के जी का ट्वेंटी, ये देखिए इस पूरे सिस्टम पर नीचे की तरफ अगर मैं डायरेक्ट लिख दूं तो 50 न्यूटन फोर्स नीचे की तरफ लग रहा है, तो नेट फोर्स हो गया। इसका काउंट नहीं होगा, ध्यान रखना, इसका 10 न्यूटन इधर लग रहा है तो ये आपके मोशन के अंदर इंक्लूड नहीं होगा। तो 50 divide by total mass, sir total mass तो आपके 6 है, तो एसिलेशन आ गया आपके पास 50 by six that is 25 by three. अब सवाल पर क्या पूछा है, हमें पूछा है कि इस स्प्रिंग में जो है वो खिंचाव अपने को ज्ञात करना है, एक्सटेंशन ज्ञात करना है। तो अब हम एफबीडी बना लेंगे थ्री के जी का, एफबीडी ऑफ थ्री के जी। तो जब थ्री के जी का एफबीडी बनेगा तो देखिएगा थ्री के जी, थ्री के जी पर नीचे की तरफ कितना फोर्स लग रहा है, थर्टी न्यूटन। गलती से भी पचास नहीं ले लेना है, केवल हम थ्री के जी का एफबीडी बना रहे हैं। और ऊपर की तरफ सर, ऊपर की तरफ लग रहा है के एक्स, जाहिर सी बात है स्प्रिंग, स्प्रिंग फोर्स लगाएगी अपोजिट डायरेक्शन में उसके एक्सटेंशन के, तो के एक्स ऊपर की तरफ लगेगा, ठीक। और इन दोनों के कारण ये नीचे की तरफ ए एसिलेशन से जा रहा है, तो नेट फोर्स नीचे की तरफ इसका हो गया थ्री ए। तो बताओ बेटा इक्वेशन क्या बन गई? सर इक्वेशन बन जाएगी thirty minus K X, thirty minus K X बराबर M A, thirty minus K X बराबर एम ए इक्वेशन बन गई। अब के का मान आपको दे रखा है पचास, तो देखिएगा thirty minus fifty into X equals to M A, ये रहा M A, three into A, three into A, A का मान अपन ने कैलकुलेट कर लिया twenty five by three, twenty five by three, तो यहां से थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा और ये वैल्यू आपकी आ जाएगी, देखो बेटा fifty X equals to thirty minus twenty five that is five. तो आ गया बेटा x equals to X equals to five by fifty, that is zero point one metre. Zero point one metre sir option में ही नहीं है बेटा, ऑप्शन में देखो तो सही, सेंटीमीटर दे रखा है, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा टेन सेंटीमीटर। ऑप्शन सेकंड जो है वो आपके सही हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल पर। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, बड़ा अच्छा सवाल है ये। हंड्रेड न्यूटन का एक फोर्स लगाया हमने यहां पर, और सवाल में हमने पूछ लिया कि स्टार्टिंग में दोनों रेस्ट में है, तो बताओ इनका एक्सीलरेशन क्या होगा एट के जी का और फोर के जी का। तो देखिएगा कॉन्सेप्ट ये कहता है कि आपने जो हंड्रेड न्यूटन लगाया है और ये पुली मास लेस है, तो पुली पर नेट फोर्स हमेशा जीरो रहता है। तो इधर और इधर बराबर बराबर फोर्स बढ़ जाएगा, हंड्रेड न्यूटन का इधर फिफ्टी और इधर फिफ्टी, तो ये यहां पर फिफ्टी और ये यहां पर फिफ्टी। अब जरा गौर से देखो, इस एट के जी पर नीचे की तरफ कितना लग रहा है, एटी न्यूटन। हम फोर्स कितना लगा पा रहे हैं, फिफ्टी, तो भाई साहब ये तो चलेगा नहीं, समझ रहे हैं बात को, क्योंकि ऊपर वाला फोर्स क्या है, कम है। तो बेटा एक्सीलरेशन ऑफ एट के जी, हमें पहले एक्सीलरेशन ऑफ एट के जी पूछा, ध्यान रखना ऑप्शन गलत नहीं कर देना है। तो एक्सीलरेशन ऑफ एट के जी आ गया जीरो, तो या तो ये और ये। अब अगली बात करते हैं फोर के जी का। ध्यान से देखें बेटा, फोर के जी पर नीचे की तरफ फोर्स लग रहा है फोर्टी और ऊपर की तरफ लग रहा है फिफ्टी, इसका मतलब फोर के जी पर ऊपर की तरफ नेट फोर्स ज्यादा है। तो अब ये ऑब्जेक्ट चलेगा तो एक्सीलरेशन हो जाएगा नेट फोर्स मतलब fifty minus forty divide by its mass, इसका द्रव्यमान। तो बेटा ये आ जाएगा आपके दस बटा चार, दो पॉइंट पांच, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए। सवाल ये है कि दस किलोग्राम की वस्तु है, मास टेन के जी दे रखा है उसका, और वो कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रही है टेन से। अब हमने उस पर चार सेकंड के लिए बल लगा दिया नियत, तो चार सेकंड बाद इसका वेग जो है वो विपरीत दिशा में हो गया, अपोजिट डायरेक्शन में इसकी वेलोसिटी आ गई कितनी, टू मीटर पर सेकंड। तो हमसे पूछा है कि बताओ एक्सीलरेशन कितना होगा। तो देखिए v equals to U plus A T का हम यूज करते हैं, इक्वेशन नंबर फर्स्ट। आपको क्या दे रखा है, चार सेकंड के बाद इसकी वेलोसिटी हो गई two metre per second, opposite direction में हो गई। तो देखो मान लो पहले ऑब्जेक्ट इस तरफ जा रहा था कितनी स्पीड से, टेन से, और अब वो इधर जा रहा है कितनी स्पीड से, टू से। तो जाहिर सी बात है अगर आप इसको प्लस लोगे तो ये क्या लोगे, माइनस। तो यहां पर साइन कन्वेंशन में v का वैल्यू माइनस का टू रखना है, यहां गलती नहीं कर देना, प्लस का टू रखने से आंसर नहीं बनेगा क्योंकि ये और ये अपोजिट डायरेक्शन में है। तो माइनस टू वी, यू की वैल्यू, यू की वैल्यू हमें प्लस टेन लेनी है, प्लस ए, ए हमें पता नहीं है, टी हमें दे रखा है फोर, मल्टीप्लाई कर लेते हैं फोर से, तो बेटा ये इधर आ जाएगा माइनस का twelve, minus twelve equals to four A. तो बेटा जी ए की वैल्यू क्या आ गई, ए की वैल्यू आ गई minus three metre per second square. अब आप खुद सोचो माइनस तो आना ही है क्योंकि आप जो फोर्स लगा रहे हो उसके कारण उसकी वेलोसिटी जो है वो ऑपोजिट डायरेक्शन में हो रही है, मतलब ऑब्जेक्ट पहले इधर जा रहा था और इधर जाते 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 वो कहीं रुका होगा और फिर उसकी वेलोसिटी इधर हुई होगी। इसका मतलब फोर्स उसकी वेलोसिटी का अपोज कर रहा है, इसका मतलब एक्सीलरेशन क्या आएगा, नेगेटिव आएगा बेटा।
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। सवाल ये बोला है कि आपके पास m मास का एक ऑब्जेक्ट है, वो d डिस्टेंस ट्रेवल करता है रेस्ट से under the action of a constant force. तो बताओ उसकी जो v वेलो, जो उसकी फाइनल जो उसकी वेलोसिटी होगी d डिस्टेंस के बाद में, यहां से चला देखो ऐसे, यहां पर इसकी वेलोसिटी है जीरो, और अब वो ऐसे चला कांस्टेंट फोर्स में, और यहां आते आते इसकी वेलोसिटी हो गई v डिस्टेंस d। तो ये v जो है वो इस मतलब d पर या इसके मास पर किस तरह से डिपेंड करेगा, ऑप्शन में सारे m दे रखे हैं तो जाहिर सी बात है इसी में से कोई एक होगा। तो हम इक्वेशन लगाते हैं v square equals to U square plus two A S two A D, ठीक है। तो अब देखिएगा ये तो जीरो है कि सर a, तो बेटा a हम क्या लिखेंगे, मास दे रखा है m और कांस्टेंट फोर्स, मान लेते हैं फोर्स इस पे लग रहा है F, तो एसिलेशन की वैल्यू आ जाएगी देखो v स्क्वायर बराबर टू, एसिलेशन को हम लिख देंगे फोर्स डिवाइड बाय मास। अब देखिए आप ये सारी चीज v इधर आ जाएगा, ये पूरा बन जाएगा root two F D upon M. अब देखिए ये सब कुछ आपको नियत दे रखा है कि उसने d डिस्टेंस कवर कर ली, तो आपके पास बचा क्या ऑप्शन के अनुसार v inversely proportional to root M बचा बेटा, तो आपके ये ऑप्शन सही हो जाएगा। अगर d होता तो directly proportional to root D बन जाता बेटा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, आपको बोला है कि एक सौ बीस, वन ट्वेंटी केजी का एक रॉकेट है जो ग्रेविटी फ्री स्पेस के अंदर ऊपर की तरफ जा रहा है और उसकी वेलोसिटी 600 मीटर पर सेकंड है, और उस समय उसका जो मास, जो ईंधन की खपत जो है मास, वो वन केजी पर सेकंड है। तो हमें पूछा है कि बताओ उसका इनिशियल एक्सेलरेशन। तो देखिए हम यहां पर F बराबर m, सॉरी यहां पर हम F बराबर V D M by D T, और हमें चूंकि एक्सेलरेशन पूछा है तो हमें इसको एम ए के बराबर भी लिखना पड़ेगा। तो यहां से देखिए v की वैल्यू, सर v की वैल्यू 600 दे रखी है, dm बाई डी टी, ध्यान से देखो ये dm बाई डी टी है, मास में कितना चेंज हो रहा है पर सेकंड, दैट इज वन इक्वल्स टू, और उसका खुद का मास दे रखा आपको 120, 120 इंटू ए। तो देखिए यहां से ए की वैल्यू आपके आ जाएगी 5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। उस समय उसका एक्सेलरेशन कितना है 5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो ये इस तरह से आपको इक्वेशन लगानी आनी चाहिए इसके अंदर। क्वेश्चन नंबर 13, सवाल बोला है कि 2 केजी पर, सॉरी हाँ, t इक्वल्स टू 2 सेकेंड पर आपको इंपल्स कैलकुलेट करना है यदि इसका मास जो है वो 0.1 केजी है। तो देखिए t इक्वल्स टू 2 सेकेंड पर यहां पर आपको तो इंपल्स कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो इंपल्स कैलकुलेट करने का तरीका है जस्ट बाद में कितना मोमेंटम है, जस्ट पहले कितना मोमेंटम है, final momentum minus initial momentum हम कर लेंगे। सर फाइनल मोमेंटम ध्यान से देखो, ये x और t के बीच का ग्राफ दे रखा है, x और t ग्राफ का जो स्लोप है, slope of x t graph वो किसको बताता है बेटा? वो बताता है वेलोसिटी को, वेग को बताएगा। तो यहाँ से क्या बनेगा सर? यहाँ से फाइनल वेलोसिटी तो जीरो हो गई, तो फाइनल वेलोसिटी जीरो तो फाइनल मोमेंटम भी क्या हो गया? जीरो। लेकिन सर इनिशियल मोमेंटम तो देखो, initial momentum mass into velocity, ध्यान से देखें यहाँ से अगर हम इसका टेन थीटा कैलकुलेट करें तो बेटा टेन थीटा आएगा four divide by two, four divide by two that is two. तो यही तो वेलोसिटी है, just before two second initial velocity ये टू। तो हम यहाँ पर रख देंगे मास की वैल्यू आपको दे रखी है, तो हम यहाँ से रख देते हैं जीरो माइनस मास दे रखा है zero point one into initial velocity two, तो बेटा ये आ गया आपके पास माइनस का जीरो पॉइंट टू, माइनस का zero point two K G metre per second, ये आपके इंपल्स आएगा। या अगर सवाल में बोलता है कि मोमेंटम में कितना चेंज है तो भी यही होता आपके पास में माइनस का जीरो पॉइंट टू। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिएगा, क्वेश्चन में बोला है कि ये पूरा सिस्टम जो है वो इक्विलिब्रियम के अंदर है, तो आपको बताना है कि एंगल कितना है। तो देखो सिंपल सा क्वेश्चन है ये, किसी एक तरफ से हम इसको सोल्व करेंगे तो अगर देखो यहां पर इस पर एमजी लग रहा है तो इसमें टेंशन टी, यहां पर एमजी लग रहा है इसमें टेंशन टी। तो अब देखिए यहां पर भी टेंशन टी होगा और यहां पर भी टेंशन टी होगा। अब जरा ध्यान से देखिए, इस टी का एक कंपोनेंट इधर आएगा टी साइन थीटा और इस टी का एक कंपोनेंट आएगा इधर टी साइन थीटा, दोनों एक दूसरे कैंसिल कर देंगे और इन दोनों के इधर कंपोनेंट आएंगे बेटा वो आ जाएंगे आपके, देखो ध्यान से टू टी कोस थीटा, इसका भी टी कोस थीटा बेटा और इसका भी T cos theta, two T cos theta. ये बैलेंस कर रहा है किसको, इस रूट टू एम जी को, ग्रेविटेशन फोर्स। तो टू टी कोस थीटा बराबर रूट टू एम जी। तो यहां से देखिएगा, अब हम टी की वैल्यू ध्यान से देखिए, ये टी और एम जी आपस में बराबर है, इससे इक्वेशन आ गई टी की, टी का वैल्यू आ गया कितना बेटा, टी इक्वल्स टू एम जी। तो हम यहां रख देते हैं टी की जगह एम जी, तो two M G cos theta equals to root two M G, M G से एम जी कैंसिल हो गया, कोस थीटा की वैल्यू आ गई रूट टू बाई टू, इसका मतलब वन बाई रूट टू, और अगर वन बाई रूट टू है इसका मतलब थीटा कितना बेटा फोर्टी फाइव डिग्री है। आपके ऑप्शन नंबर थर्ड जो है वो सही हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए अगला, आपको बोला है कि पूरा का पूरा system two metre per second square से नीचे की तरफ जा रहा है और आपको बोला है कि फोर्स ए के द्वारा बी पर कितना लग रहा है, ए ऑब्जेक्ट बी पर कितना फोर्स लगा रहा है ये कैलकुलेट करना है। तो देखिए जितना ए बी पर लगाएगा उतना ही बी वापस ए पर लगाएगा। तो हम क्या करते हैं, ए पर फोर्स कैलकुलेट कर लेते हैं, ए का एफबीडी बना लेते हैं, क्योंकि हमें मास ए का दे रखा है, बी का मास हमें नहीं दे रखा। तो देखिएगा ए का अगर मैं एफबीडी बनाऊं तो ध्यान से देखिए ए का एफबीडी, सर ए पर कौन कौन से फोर्स लग रहे हैं, ए पर एक तो लग रहा है एमजी, सर एमजी कितना है जीरो पॉइंट फाइव इंटू जी मतलब फाइव न्यूटन। सर ए पर और कौन सा फोर्स लग रहा है, ए पर देखो बी के सरफेस द्वारा नॉर्मल रिएक्शन लग रहा है, तो ऊपर की तरफ लग रहा है नॉर्मल रिएक्शन एन, और इन दोनों के इफेक्ट में ये नीचे की तरफ जा रहा है कितने से, 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर एक्सेलरेशन से, इससे मल्टीप्लाई कर दें 0.5 इंटू टू से, तो ये वैल्यू आपके आ जाएगी 1। तो इक्वेशन क्या बन गई सर, इक्वेशन बन गई 5 minus n equals to one, 5 minus n equals to one, तो एन इक्वल्स टू वैल्यू आ गई बेटा आपके 4 newton. This is the correct option. ये फोर्स किस पे लग रहा है, ए पर, किसके द्वारा, बी के द्वारा, और यही फोर्स वापस ए के द्वारा लगेगा किस पर, बी पर, एक्शन रिएक्शन के अकॉर्डिंग। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन ये है, आपको बोला है कि किसी ऑब्जेक्ट पर जिसका मास 0.25 केजी है वो नीचे की तरफ आ रहा है 9.2 से, 9.2 के एक्सेलरेशन से। अब याद करो अगर वो फ्रीली फॉल होता, एयर का रेजिस्टेंस हम इंक्लूड नहीं करते तो वो कितने से नीचे की तरफ आता, 9.8 से, लेकिन वो 9.2 से नीचे की तरफ आ रहा है। तो हमें पूछा है कि बताओ उस पर फ्रिक्शनल फोर्स कितना लग रहा है एयर का ऊपर की तरफ। तो जाहिर सी बात है ये ऑब्जेक्ट जब ऐसे नीचे की तरफ आ रहा है तो इस पर एक तो ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है एमजी, और एक इस पर ऊपर की तरफ लग रहा है एयर का फ्रिक्शनल फोर्स, एयर का फ्रिक्शनल फोर्स लग रहा है, और इन दोनों के कारण इसका नेट फोर्स नीचे की तरफ एम है। तो इक्वेशन बनाते हैं अपन, तो यहां से क्या इक्वेशन बनेगी, यहां से इक्वेशन बनेगी M G minus frictional force equals to M A. तो यहां से एफ की वैल्यू आ गई बेटा M G minus M A, M common ले लेते हैं, जी माइनस ए। तो देखिएगा क्या बनेगा बेटा, एफ फ्रिक्शनल फोर्स, एम की वैल्यू, एम की वैल्यू आपको दे रखी है zero point five, zero point two five, sorry zero point two five, G की वैल्यू, जी की वैल्यू इस बार 9.8, 9.8 में से ए माइनस करेंगे, ए कितना दे रखा बेटा, वो कितने से नीचे आ रहा है 9.2 से, 9.2, ये बन गया 0.6, 0.25 इंटू आपके बन गया 0.6, तो ये कितना आंसर आ जाएगा आपके, तो ये आपके बन जाएगा आपके देखो one zero point one five, sorry zero point one five newton, ये आपके ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अब बोला है एक 15 केजी का ऑब्जेक्ट है, वो एक लंबी सी ट्रॉली पर रखा हुआ है, इस तरह से ट्रॉली है, इस ट्रॉली के ऊपर रखा हुआ है। ठीक है, अब ये ट्रॉली जो है वो कितने से एसिलरेट हो रही है, ये ट्रॉली एसिलरेट हो रही है 0.5 से। तो जब ट्रॉली इधर एसिलरेट होगी तो इस पर एक सूडो फोर्स लगेगा। तो सर हम इस पर पहले ये सूडो फोर्स निकाल लेते हैं, तो कैलकुलेट कर लें भाई, एफ बराबर एम ए से, एफ बराबर एम, इसका एम कितना दे रखा है 15 केजी, 15 इंटू कितना एसिलेशन 0.5, तो बेटा ये वैल्यू आप कैलकुलेट करेंगे, ये वैल्यू आपके आ जाएगी 7.5 न्यूटन। इसका मतलब इस पर पीछे की तरफ जो फोर्स लग रहा है वो 7.5। तो अब यहां पर फ्रिक्शन अगर नहीं होगा तो ये पीछे चला जाएगा, लेकिन यहां साफ साफ दे रखा है आपको फ्रिक्शन कोफिशिएंट दे रखा है 0.18। इसका मतलब इस पर फ्रिक्शन इधर लगेगा। चलो फ्रिक्शन का, स्टैटिक फ्रिक्शन का मैक्सिमम वैल्यू कैलकुलेट कर लेते हैं। Mu M G that is 0.18 into M G, M G ये आपके, तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये आपके आ जाएगा 27 न्यूटन। ये कितना आ जाएगा आपके 27 न्यूटन। तो बेटा ध्यान से देखो 27 इसकी मैक्सिमम वैल्यू लग सकती है इधर, 27 7.5 से ज्यादा है कि नहीं है? बिल्कुल ज्यादा है सर। इसका मतलब ये ऑब्जेक्ट जो है वो क्या रहेगा, रेस्ट में रहेगा। तो इस पर फ्रिक्शन फोर्स कितना लगेगा, 27 या 7.5? नहीं सर, अगर ऑब्जेक्ट रेस्ट में रहता है तो स्टैटिक फ्रिक्शन की वैल्यू एक्सटर्नल फोर्स के बराबर होती है। तो अभी 27 की जरूरत नहीं है उसको रोकने के लिए, उसको रोकने के लिए कितने की जरूरत है, 7.5 न्यूटन की ही जरूरत है। तो 7.5 न्यूटन जो है वो फ्रिक्शन फोर्स रहेगा, ध्यान रखें इस बात का। अगला सवाल देखिए, आपको बोला है दो ब्लॉक हैं ए और बी, दोनों एक दूसरे के ऊपर रखे हुए हैं। ए और बी के बीच में आपको फ्रिक्शन कोएफिशिएंट दे रखा है 0.6 और आपने बोला है कि इस पर एफ फोर्स लगाना है। तो पूछा है कि इस एफ की मैक्सिमम वैल्यू क्या हो ताकि ये दोनों के बीच में किसी तरह का रिलेटिव मोशन नहीं हो। किसी तरह का रिलेटिव मोशन नहीं होने का मतलब दोनों साथ साथ चलने चाहिए, दोनों कॉमन एक्सेलरेशन से चलने चाहिए। तो ये तभी संभव है जब कॉमन एक्सेलरेशन की वैल्यू, कॉमन एक्सेलरेशन की वैल्यू ए के मैक्सिमम एक्सेलरेशन से क्या हो, कम या ज्यादा से ज्यादा उसके बराबर। ये कॉन्सेप्ट होता है इसका। तो अब देखो ए कॉमन कितना हो जाएगा, कॉमन का मतलब दोनों साथ चलेंगे, तो दोनों साथ चलेंगे तो ए कॉमन हो जाएगा एफ बटा सात less than equals to A. इस ए का मैक्सिमम एक्सेलरेशन, सर इस ए का मैक्सिमम एक्सेलरेशन, तो देखिए बेटा इस ए पर फ्रिक्शन फोर्स लगेगा इस तरफ, that is F equals to mu M G. M G कितना बेटा 20, एम जी कितना हो जाएगा 20। तो ये आपके पास वैल्यू कितनी आ गई बेटा 12 न्यूटन। ठीक है, तो बारह, बारह बटे दो, एक्सेलरेशन का फॉर्मूला एफ बटा एम, तो बारह बटे दो ये बन गया 6। तो बेटा एफ बटा सात लेस देन इक्वल्स टू छह, तो एफ की वैल्यू आपके, आपके आ गई 42 न्यूटन। तो ये आपका फर्स्ट ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। ठीक है बेटा, तो ये इसका इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था। कॉमन एक्सेलरेशन जो है वो ए के इसके मैक्सिमम एक्सेलरेशन के ज्यादा से ज्यादा बराबर हो सकता है। भाई इसके मैक्सिमम एक्सेलरेशन के बराबर होगा तभी तो ये साथ चल पाएगा। अगर कॉमन एक्सेलरेशन इसके ही एक्सेलरेशन से ज्यादा हो जाएगा तो जाहिर सी बात है फिर दोनों सेपरेट सेपरेट चलेंगे, तो दोनों साथ नहीं चल पाएंगे।
अगला देखिए, आसान सा क्वेश्चन है ये। एक हॉरिजॉन्टल फोर्स है, 10 न्यूटन इधर लगा और बोला है कि ऑब्जेक्ट रेस्ट में है, तो बताओ इसका वेट कितना है नीचे की तरफ mg। तो देखिए जाहिर सी बात है mg को कौन बैलेंस करेगा सर, mg को बैलेंस करेगा इधर फ्रिक्शन फोर्स, और फ्रिक्शन होता है बेटा म्यू एन, म्यू की वैल्यू 0.2, सर एन बेटा एन आपको पता है एन बराबर 10 आएगा, इधर आप 10 न्यूटन लगा रहे हो तो वापस इधर से भी एक्शन रिएक्शन के कारण एन वापस 10 लगेगा, तो हम यहाँ रख देते हैं 10, ये वैल्यू आ गई आपके 2। इसका मतलब अगर ये रेस्ट में है तो बताओ mg इस 2 न्यूटन के बराबर होगा कि नहीं होगा, ऊपर की तरफ, बिल्कुल सही बात है सर, तो mg की वैल्यू 2 न्यूटन, इसका वेट 2 न्यूटन हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। कांस्टेंट रिलेशन का है, आपको बोला है कि स्ट्रिंग का ये वाला एक्सीलरेशन 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है, तो बताओ इसका एक्सीलरेशन किधर होगा, जाहिर सी बात है ऊपर की तरफ जाएगा। तो देखिएगा कांस्टेंट रिलेशन से अगर इधर वाले का एक्सीलरेशन 2 है, इसका एक्सीलरेशन 0 है, तो जाहिर सी बात है इसका एक्सीलरेशन ऊपर की तरफ क्या होगा, 2 होगा। अब मैं यहाँ इक्वेशन लगा दूंगा 2 और ये, ये सर यहाँ से जुड़ा हुआ है, मतलब ये रेस्ट में है, तो इसका एक्सीलरेशन 0। तो इक्वेशन क्या बनेगी, इक्वेशन बनेगी 2 प्लस 0 बटा 2 बराबर इसका एक्सीलरेशन। तो बेटा इसका एक्सीलरेशन कितना आ जाएगा, इसका एक्सीलरेशन आ जाएगा आपके पास 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये 1 से ऊपर की तरफ जाएगा, डायरेक्शन भी ध्यान होनी चाहिए अपने को बेटा। क्वेश्चन नंबर 21 की बात करते हैं। देखिएगा क्वेश्चन नंबर 21 क्या बोला है कि आपको इस वेज को, इस वेज को ए एक्सीलरेशन इधर की तरफ दिया, ए एक्सीलरेशन इधर की तरफ दे दिया। अब पूछा क्या है कि आप इसको कितना ये एक्सीलरेशन दो कि ये ऑब्जेक्ट जो है ना नीचे की तरफ नहीं गिरे, इसके रेस्पेक्ट में रेस्ट में रहे। तो आप ध्यान से देखो इस एम मास पर एक फोर्स लग रहा है नीचे की तरफ एम जी साइन थीटा, जो इसको नीचे की तरफ लाना चाहता है। इसका मतलब जाहिर सी बात है इस पर एक अपोजिट फोर्स लगना चाहिए इधर की तरफ, जो इसको यहां रोक के रखे। बिल्कुल सही बात है सर, अदरवाइज तो ये एम जी साइन थीटा से नीचे चला जाएगा। तो देखो जब हम इस पर ए इधर लगाएंगे तो जाहिर सी बात है इस एम पर एक सूडो फोर्स लगेगा, दैट इज एम ए। एम पर एक फोर्स लगेगा पीछे की तरफ एम ए। अब इस एम ए का आप इधर कंपोनेंट कर लो, एम ए का इधर कंपोनेंट, सर ये एंगल बेटा ये एंगल देख थीटा, तो ये भी थीटा, तो एम ए का इधर कंपोनेंट आ जाएगा एम ए कोस थीटा। अच्छा sir M A cos theta ये क्या करेगा सर, बेटा ये इसको रोकेगा, देख इसके बराबर आ गया, बराबर होगा तभी तो ये रेस्ट में रहेगा। और हमें सवाल में बोला है कि रेस्ट में रहने के लिए इक्वेशन बनाओ, तो जाहिर सी बात है एम जी साइन थीटा, कौन सा साइन थीटा बेटा, sorry M A cos theta, M A cos theta किसके बराबर होगा, M A cos theta M G sine theta के बराबर होना चाहिए रेस्ट में रहने के लिए, ये इसका कॉन्सेप्ट है। तो एम से एम कैंसिल हो गया, ए की वैल्यू आ जाएगी बेटा जी टेन थीटा, जब कोस थीटा को इधर लेके जाएंगे तो साइन थीटा बटे कोस थीटा। तो ये आपके 21 का आंसर बन गया। देखिए क्वेश्चन नंबर 22 क्या कहता है, आपको बोला है कि एक ऑब्जेक्ट है वो पहले स्मूथ सरफेस पे चलता है, स्मूथ इंक्लाइंड प्लेन है, फिर वही इंक्लाइंड प्लेन को रफ बना दिया जाता है, तो फिर जो रफ में जो टाइम लग रहा है नीचे आने में वो एन टाइम्स लग रहा है स्मूथ के। तो मैं पूछा है कि बताओ वो कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन जो है वो कितना है। तो देखिएगा इस केस में हम इसका एक डायग्राम बना लेते हैं बेटा। देखिए उसने बोला आपको कि स्मूथ में कितना टाइम लग रहा है, तो स्मूथ में टाइम हम देख लेते हैं। देखो ये डिस्टेंस बेटा स्मूथ में एस, ठीक है, कितने एसिलेशन से नीचे आएगा स्मूथ में? सर स्मूथ में एसिलेशन पता है जी साइन थीटा होता है, इनिशियल वेलोसिटी यू है, तो मान लेते हैं कितना टाइम लगा टी। तो बेटा इक्वेशन बना देते हैं एस की, एस बराबर यू टी, सर यू तो जीरो है तो सीधा हाफ ए टी स्क्वायर, ये आपके एस की इक्वेशन हो गई। फिर बनाते हैं जब ये रफ इंक्लाइंड प्लेन पर चलेगा, तो बेटा रफ इंक्लाइंड प्लेन पर चलेगा तो आपको एसिलेशन पता होना चाहिए g sine theta minus mu cos theta, ये रहेगी आपके इक्वेशन एसिलेशन की रफ सरफेस पर। कि सर क्या करना है, फिर से एस की इक्वेशन बनानी है, अगेन यू जीरो है तो S equals to half A T square लगा दे सीधा, यू जीरो है तो हाफ, इस बार बेटा एसिलेशन है g sine theta minus mu cos theta, और टाइम, टाइम अगर ये टी है, अगर ये टाइम टी है तो ये टाइम एन टी, ये हमें सवाल में दे रखा है। क्या करें सर, ये एस और ये एस, सर दोनों एस तो बराबर हैं, दोनों एस तो बराबर है तो काटा पीटी करते हैं बेटा, एक बटा दो जी से एक बटा दो जी कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। यहां से देखें टी स्क्वायर से टी स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, इधर क्या बचा बेटा, इधर बचा साइन थीटा, इधर क्या बचा, इधर बचा देखो एन स्क्वायर को अंदर मल्टीप्लाई कर लूं, N square sine theta minus N square mu cos theta, बिल्कुल। अब क्या करें बेटा, अब इसके अंदर अपन इसको इधर लेके आ जाएं और इसको इधर ले आए, ये बना N square mu cos theta equals to, इधर देखें ये क्या बनेगा, ये बनेगा बेटा आपके N square minus one sine theta, N square minus one sine theta. अब कि सर अब कोस थीटा, कोस 45 सवाल में दे रखा है, थीटा की वैल्यू 45 है, साइन 45, तो बेटा कोस 45 साइन 45 दोनों एक बटा रूट दो, एक बटा रूट दो होता है तो ये कैंसिल हो जाएगा। तो फिर क्या बचा सर, म्यू बराबर एन स्क्वायर माइनस एक बटा एन स्क्वायर, तो बेटा सोल्व करेंगे तो ये एक माइनस एक बटा एन स्क्वायर आ जाएगा। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है वो बेटा सही हो जाएगा। बढ़िया सवाल था ये। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर बेटा। फिर बोला है एक ब्लॉक जो है वो थीटा एंगल के इंक्लाइंड प्लेन पर बिल्कुल कांस्टेंट स्पीड से नीचे की तरफ आ रहा है, तो बताओ इसका कोएफिशिएंट ऑफ काइनेटिक फ्रिक्शन कितना है। अब ध्यान से देखो, अगर ये हम बात करें फ्रिक्शन, अगर सरफेस पर फ्रिक्शन प्रेजेंट है तो नीचे की तरफ जो एसिलेशन आता है वो हमें पता है सर, एसिलेशन की वैल्यू होती है g sine theta minus mu cos theta. लेकिन सवाल में साफ साफ दिया है कि वो कांस्टेंट स्पीड से चल रहा है, इसका मतलब वो कहना चाह रहा है कि इसका एसिलेशन जीरो है, और अगर इसका एसिलेशन जीरो है तो जाहिर सी बात है जी इधर हो गया, तो क्या बचा सर, बचा sine theta equals to mu cos theta. जरा ध्यान से देखो म्यू की वैल्यू क्या आ गई सर, म्यू की वैल्यू आ गई tan theta. Option number fourth आपके जो है वो करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। एक कार जो है वो वी नोट की स्पीड से चल रही है और coefficient of kinetic friction mu दे रखा है, तो बताओ शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। तो सबसे पहले हम इसका एसिलेशन निकाल लेते हैं। तो अगर इसका एसिलेशन निकालें तो देखिएगा कार इस तरह से जब चल रही है तो कार पर एक फ्रिक्शन फोर्स इधर की तरफ लग रहा है, that friction force is mu M G. तो इसका एसिलेशन हो जाएगा माइनस का एफ बटा M, that is minus mu G. Sir आपने माइनस क्यों लगाया? बेटा डायरेक्शन के अपोजिट लग रहा है, मोशन के अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है, तो माइनस का म्यू जी हो गया। ओके, अब क्या करें सर, अब इक्वेशन नंबर थर्ड लगा दो, v square equal to U square plus two A S. तो मैं पूछा है कि डिस्टेंस एस पूछिए, तो लास्ट में फ्रिक्शन उसको रोक देगा तो वेलोसिटी जीरो, और ये यू आपको दे रखा वी नोट, तो बेटा जीरो बराबर वी नोट का square minus two mu G S. तो जब इसको सोल्व करेंगे तो बेटा एस की वैल्यू आ जाएगी V naught square upon two mu G. Option number first is the correct. बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 25, आपको बोला है कि एक 5 केजी का ऑब्जेक्ट है, वो एक रफ सरफेस पर चल रहा है और friction coefficient one by root three है, और एक आप कितना फोर्स लगाओ। देखो डायग्राम समझते हैं इसका बेटा, एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, डायग्राम आपको खुद को बनाना है इसमें, क्योंकि साफ साफ लिखा है कि आपको फोर्स जो है वो हॉरिजॉन्टल के साथ 30 डिग्री एंगल पर लगाना है। ये हमने एक फोर्स लगा दिया हॉरिजॉन्टल के साथ 30 डिग्री एंगल पर, तो बोला है कि जस्ट वो मूव करना स्टार्ट कर दे, ये कितना हो। तो सबसे पहले देखो इस एफ के दो कंपोनेंट बनाते बेटा, F cos theta, F cos 30, F cos 30 मतलब रूट तीन एफ बटा दो, रूट तीन एफ बटा दो। इधर की तरफ सर बेटा, इधर की तरफ इस पर एक एन लगेगा और इस एफ का भी तो एक कंपोनेंट आएगा, दैट इज एफ साइन 30, और एफ साइन 30 मतलब एफ बटा दो। नीचे की तरफ सर, नीचे की तरफ एम जी लग रहा है, इसका मास 5 के जी है तो ये 50, और इस पर एक फ्रिक्शन लगेगा इधर की तरफ, that is friction F equals to mu N. अब जरा ध्यान से देखो, क्या ये ऑब्जेक्ट ऐसे ऊपर या नीचे की तरफ जा रहा है? नहीं सर, ऑब्जेक्ट को तो बोला है कि जाएगा इधर ही, इसका मतलब ये दोनों फोर्सेज एक दूसरे को बैलेंस करेंगे, बिल्कुल बैलेंस करेंगे। तो बेटा यहां से एन की वैल्यू एन प्लस एफ बटा दो इक्वल्स टू फिफ्टी, तो एन की वैल्यू आ गई पचास माइनस एफ बटा दो, ये आपके पास आ गया एन का मान। ओके सर, क्या करें बेटा, एन का मान यहां रखो, फ्रिक्शन की वैल्यू कितनी आ जाएगी सर, फ्रिक्शन की वैल्यू आ जाएगी म्यू, म्यू दे रखा वन बाई रूट थ्री, तो one by root three into N, N का मान है पचास माइनस एफ बटा दो, पचास माइनस एफ बटा दो। ओके, तो अब क्या करें सर, अब ध्यान से देखो, इस तरफ फोर्स कितना लग रहा है, इस तरफ फोर्स लग रहा है सर रूट तीन एफ बटा दो, और इधर ये लग रहा है। तो जब वो जस्ट चलना प्रारंभ होगा, जस्ट चलना स्टार्ट होगा, तो उस समय ये दोनों फोर्सेस हम क्या कर देंगे, एक्सट्रीम कंडीशन लेके बराबर कर देंगे बेटा। तो यहां से रूट तीन एफ बटा दो को हम बराबर कर देंगे इसके एक बटा रूट तीन पचास माइनस एफ बटा दो के। तो ध्यान से देखें, ये रूट तीन इधर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो इधर बन जाएगा ये तीन। तो ये इक्वेशन क्या बनी बेटा, देखो एफ बटा दो बराबर पचास बटा तीन माइनस एफ बटा छः। तो इसको इधर ले आए, एफ बटा दो माइनस एफ बटा छः बराबर का पचास बटा तीन। तो बेटा यहाँ से एलसीएम आ जाएगा छः, तो ये बनेगा आपके छः बन गया, और ये बन गया तीन एफ माइनस एफ बराबर पचास बटा तीन। तो बेटा तीन से दो कैंसिल और ये दो मल्टीप्लाई हो जाएगा सौ, तो ये बना टू एफ बराबर हंड्रेड। तो बेटा एफ की वैल्यू आ गई फिफ्टी न्यूटन। कुल मिलाकर आपको ये कॉन्सेप्ट याद रखना है, एफ कोस थीटा को इस फ्रिक्शन फोर्स के बराबर करना पड़ेगा, क्योंकि वो बोल रहा है कि जस्ट बिगिन, तो मूव करने ही वाली है, तो एक्सट्रीम कंडीशन में दोनों को बराबर रखना पड़ेगा अपने को। अगला क्वेश्चन देखिए, एक बॉडी है 0.8 केजी की, उसका मास इतना है, इनिशियल वेलोसिटी इतनी है, फाइनल वेलोसिटी इतनी है, तो बताओ काइनेटिक एनर्जी में कितना चेंज आया। तो सिंपल सा सवाल, फाइनल वेलोसिटी देख लेते हैं। सर फाइनल वेलोसिटी ये रही, सर फाइनल वेलोसिटी जब इसको सोल्व करेंगे तो ये रूट फोर्टी आएगा, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, टू का square four, root forty. Sir V initial कितना आएगा, वी इनिशियल आएगा आपके थ्री का स्क्वायर, तो ये आ जाएगा आपके पास रूट ट्वेंटी फाइव, नाइन और प्लस सिक्सटीन, ट्वेंटी फाइव रूट। तो अब क्या करें सर, आपको पूछा है चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, तो हाफ एम वी फाइनल का स्क्वायर माइनस वी इनिशियल का स्क्वायर, ये आपके चेंज इन काइनेटिक एनर्जी बेटा। तो वन बाई टू एम की वैल्यू जीरो पॉइंट एट, वी फाइनल का स्क्वायर करना है फोर्टी, वी इनिशियल का स्क्वायर करना है ट्वेंटी फाइव, अब जीरो पॉइंट फोर फिफ्टीन, तो ये आपके पास आ जाएगा fifteen into zero point four, that is six newton, sorry six joule, six joule ये आपके रहेगा चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। अगला क्वेश्चन देखिए, फाइव ग्राम मास की कोई बुलेट है, उसकी स्पीड 200 मीटर पर सेकंड है, वो किसी प्लाईवुड में एंटर करती है जिसकी थिकनेस 2 सेंटीमीटर है, और बुलेट जो है ना जब बाहर निकलती है तो वो अपनी इनिशियल काइनेटिक एनर्जी की 10% से निकलती है, तो बताओ उसकी फाइनल स्पीड क्या है। तो हम सबसे पहले जब वो बुलेट में एंटर करती है जब वो बुलेट में एंटर करती है तो हम इसकी इनिशियल काइनेटिक एनर्जी निकाल लें। अब ये फाइनल काइनेटिक एनर्जी जो होगी वो टेन परसेंट होगी किसकी, इनिशियल की। तो यहाँ से बेटा फाइनल वेलोसिटी भी हम कैलकुलेट कर लेते हैं। तो आइए करते हैं इनिशियल काइनेटिक एनर्जी को calculate. Sir initial kinetic energy half M, M बेटा 50 ग्राम दे रखा है, तो आपको इसको किलोग्राम में कन्वर्ट करने के लिए 1000 से डिवाइड करना पड़ेगा, into V square, into V square दे रखा बेटा 200 मीटर, तो ये आपके बनेगा 200 का बेटा 4 इंटू ये बेटा बन जाएगा 10 की घात 4। तो जरा ध्यान से देखें, यहां से तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल हो जाएंगे, बचेगा 10, और इधर देखिएगा दो दूनी चार, ये बन गया पचास सौ, ये बन गया बेटा 1000। आपकी काइनेटिक एनर्जी आ गई 1000 जूल, और फाइनल काइनेटिक एनर्जी बोला है टेन परसेंट। अब इतना तो आप समझदार हैं, 1000 का 10% होगा बेटा 100 जूल, 100 जूल, 100 जूल इसकी फाइनल काइनेटिक एनर्जी है। अब हम वापस इसको क्या करेंगे, हाफ एम वी फाइनल का स्क्वायर इसको 100 के बराबर कर देंगे बेटा। तो यहां से देखो 50 दो बार कैंसिल कर देगा इसको, और यहां से देखो इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा दो दूनी चार, तो वी फाइनल स्क्वायर आया आपके 4000। तो बेटा 4000 का हम क्या कर देंगे, रूट कर देंगे, और 4000 का अगर रूट करेंगे तो बेटा ये आपके पास आंसर आ जाएगा बीस रूट दस मीटर पर सेकेंड, बीस रूट दस मीटर पर सेकेंड। Question number six, sorry twenty eight, आपको बोला है कि एक बॉडी है जिसका मास 6 किलोग्राम है, उस पर एक फोर्स लगा है और उस फोर्स के कारण उसका डिस्प्लेसमेंट आपको दे रखा है टाइम के रेस्पेक्ट में इतना। तो आपको पूछा है कि बताओ वो 2 सेकंड में कितना वर्क डन करेगी। तो देखो बेटा वर्क डन का फॉर्मूला जो है ना, वर्क डन का फॉर्मूला है एफ एस, ठीक है। अब उसी डायरेक्शन में तो हम सबसे पहले एफ कैलकुलेट कर लेते हैं, ठीक है, एफ कैलकुलेट करते हैं। तो देखिएगा एफ कैलकुलेट करने के लिए आपको एफ बराबर एम ए, तो हमें यहां से एस से जुगाड़ करना पड़ेगा, ए निकालना है, मास तो दे रखा आपको सिक्स के जी, ए कहां से आएगा सर, ए डिस्प्लेसमेंट दे रखा तो ए आ जाएगा कैसे, एस बराबर टी स्क्वायर बाई फोर। आप इसका करो डिफ्रेंशिएशन, तो जब आप इसका डिफ्रेंशिएशन करोगे तो आएगी वेलोसिटी, और वेलोसिटी इसका डिफ्रेंशिएशन करोगे तो ये आ जाएगा आपके पास में two T by four that is T by two, और जब इसका एक्सेलेरेशन निकालोगे तो इसका एक्सेलेरेशन आ जाएगा एक बटा दो। आप इसका डिफ्रेंशिएशन करें बेटा, टी बटा टी बाई टू का differentiation one by two, okay acceleration आ गया वन बाई टू। तो यहाँ से एफ की वैल्यू आ गई आपके, मास दे रखा सिक्स के जी, एक्सेलेरेशन टू, एफ की वैल्यू आ गई बेटा थ्री न्यूटन। अब क्या करें सर, अब अपन इसके अंदर रख देते हैं work done equals to F, F is three, S is T square by four, तो यहां से हम इसको टी की वैल्यू रख देते हैं दो सेकंड, तो ये बेटा दो दूनी चार, चार बटे चार कैंसिल, आपके पास आ गया तीन जूल वर्क डन आ गया, थ्री जूल वर्क डन इतने सेकंड में। तो बस कॉन्सेप्ट ये कहता है, ऐसे सवालों में बहुत बार आता है क्वेश्चन इस टाइप के, कई बार पूछ रखा है NEET में। तो आपको एस से क्या करना है, ए तक आना है, ए के आके एफ निकालो, डब्ल्यू बराबर एफ एस में। कि सर कई बार एसिलेशन में टाइम रह जाता है तो फिर उस केस में बेटा अगर एसिलेशन में टाइम रह जाता है इसका मतलब वो टाइम का फंक्शन हो गया, तो फिर आप उस केस में इंटीग्रेशन से उसको सोल्व करोगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि यदि काइनेटिक एनर्जी में 100% इंक्रीमेंट हुआ है तो बताओ मोमेंटम में कितना इंक्रीमेंट होगा। तो देखिएगा, आपको अगर पता है तो P का फॉर्मूला होता है बेटा root two M kinetic energy. मैं काइनेटिक एनर्जी को कैसे लिख रहा हूं, तो देखिए मैं यहां से फॉर्मूला बना लेता हूं, P two by P one equals to root K two by K one. अब सीधा इस सवाल को कैसे सोल्व करेंगे, बोला है कि इंक्रीमेंट हुआ है 100%, तो पहले आप काइनेटिक एनर्जी मान लो कि भाई kinetic energy initial, initial kinetic energy है के, तो फाइनल काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी टू के, के में के और जोड़ दो, 100% इंक्रीमेंट हुआ है, के से के कैंसिल हो गया, तो P2 की वैल्यू आ गई आपके पास में रूट टू पी वन, और रूट टू पी वन मतलब एक पॉइंट चार एक पी वन। तो बताओ पी वन जो अगर मैं इस पी वन को एक मानूं तो बताओ पी टू कितना हो जाएगा एक पॉइंट चार एक, तो इसको इंक्रीमेंट कितना हुआ, अगर P two minus P one निकालेंगे तो बेटा ये वाली वैल्यू आ जाएगी आपके पास में जीरो पॉइंट इकतालीस, तो इसको 100 से मल्टीप्लाई करो, कितना प्रतिशत, ये आगे चार हो रहा था बेटा एक पॉइंट चार एक पी वन, तो ये आपके इकतालीस पॉइंट चार प्रतिशत आ जाएगा। सीधा सा हिसाब है, जो यहाँ आंसर आया उसमें से एक माइनस करो, उसको 100 से मल्टीप्लाई कर दो। अब देखिएगा, एक एल लंबाई और एम मास की एक चेन है जिसका दो बटा तीन भाग जो है वो मेज से नीचे की तरफ लटक रहा है, और आपको बोला है कि उस दो बटा तीन भाग को ऊपर की तरफ कंप्लीटली टेबल पर लेके आना है, तो आपको कितना वर्क डन करना पड़ेगा। तो हम इस क्वेश्चन को सेंटर ऑफ मास के कॉन्सेप्ट से करते हैं, अदरवाइज इंटीग्रेशन से भी कर सकते हैं, बहुत लंबा हो जाता है, हमें NEET में इतना टाइम नहीं है। तो हम इसको सीधा सा शॉर्ट ट्रिक कैसे करेंगे कि सर ये दो बटा तीन भाग है इस चेन का, तो दो बटा तीन भाग है तो बेटा सेंटर ऑफ मास कितनी दूरी पर होगा, सर सेंटर ऑफ मास तो होगा दो बटा छः मीटर पर, बिल्कुल सही बात है, दो बटा छः मीटर पर हो जाएगा, ठीक, दो बटा छः एल पर हो जाएगा ना, दो बटा छः एल, टोटल लंबाई एल है ना, तो दो बटा छः एल पर हो जाएगा इसका। अब देखो दो बटा तीन भाग है तो बेटा मास भी तो दो बटा तीन होगा, तो इसका मास हो जाएगा दो बटा तीन एम। अब क्या करें सर, तो अब देखो ध्यान से, दो बटा छः तो वर्क डन हो जाएगा आपके पास एम जी एच, कि सर एम कितना है बेटा, यही तो एम है, इसी इस इस एम को ही तो ऊपर लेके जाना है, तो कितना एम है टू एम बाई थ्री को जी, कितनी हाइट से बेटा एल बाई दो एल बटा तीन नहीं, कितनी हाइट है दो एल बटा छह, क्योंकि हमने अब मास यहां पर मान लिया सेंटर ऑफ मास का कॉन्सेप्ट लगाते हुए, तो आपके पास एच हो जाएगा टू एल बाई सिक्स। तो यहां से जब हम इसको सोल्व करेंगे तो ये वाली वैल्यू आपकी कितनी हो जाएगी बेटा, ये वाली वैल्यू हो जाएगी two M G L by nine.
Two M G L by nine, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ सही हो जाएगा। तो इस टाइप का क्वेश्चन को सेंटर ऑफ मास से सोल्व करेंगे तो आपका इंटीग्रेशन वाला जो टाइम है वो बच जाएगा। अगला देखें, किसी स्प्रिंग की लेंथ को 10 सेंटीमीटर इंक्रीज करने में 4 जूल वर्क डन की जरूरत है, तो इसे 10 सेंटीमीटर और बढ़ाने में कितना एक्स्ट्रा अपने को वर्क डन करना पड़ेगा। तो देखिए इस सवाल को हम ऐसे करेंगे, वन बाई टू के, आपको बोला है 10 सेंटीमीटर स्ट्रेच करना है तो 10 का स्क्वायर, और हमें बोला है कि कितना वर्क डन 4। तो बेटा यहां से हम क्या करते हैं, ये 100, ये हो जाएगा आपके 50 के इक्वल्स टू 4। तो बेटा यहां से के की वैल्यू आ गई, के की वैल्यू आ गई दो बटा पच्चीस। के की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, दो बटा पच्चीस। ये के की वैल्यू हमने यहां से। अब हम क्या करते हैं, अगला, अब हम work done, next work done निकालते हैं वन बाई टू के, सर के की वैल्यू दो बटा पच्चीस रखो, और हम टोटल लेंथ 20 ले लेते हैं एक बार 0 से 20 तक, क्योंकि 10 सेंटीमीटर और बढ़ाना है, तो ओवरऑल कितना डिस्टेंस बढ़ाना है, 20 सेंटीमीटर। तो हम पहले ये सोल्व कर लेते हैं, ये वर्क डन सेकंड कितना आएगा, तो सर ये वर्क डन जो है वो आपके आ जाएगा 2 से 2 गया, और ये बन गया आपके 400, ये बन गया आपके 400 बटा पच्चीस, तो ये आपके पास आंसर आ जाएगा आपके पास 16 जूल। तो ऑप्शन में देखो 16 जूल दे रखा है, लेकिन 16 जूल नहीं, कारण देखो 10 सेंटीमीटर बढ़ाने में 4 जूल और टोटल 20 सेंटीमीटर बढ़ाने में 16 जूल। तो बताओ अगले 10 सेंटीमीटर बढ़ाने में कितना जरूरत पड़ा कि सर 16 माइनस 4 बोले तो 12 जूल। ये ऑप्शन आपके सही हो जाएगा। तो इस टाइप से इस क्वेश्चन को करना है। क्वेश्चन नंबर 32, 500 किलोग्राम की एक कार है, वो सीधी सड़क पर 36 की स्पीड से जा रही है। तो सबसे पहले देखो इसकी इनिशियल स्पीड 36 को पांच बटा अठारह से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ये आ जाएगी आपके पास में 10 मीटर पर सेकंड से। अब वो बोला है कि एक मिनट में, एक मिनट मतलब टी बराबर 60 सेकंड में उसकी चाल को आपने कर दिया दुगुना, मतलब कर दिया 20 मीटर पर सेकंड। तो बोला है कि बताओ इंजन द्वारा शक्ति, तो बेटा शक्ति का फॉर्मूला होता है कार्य बटा समय, और कार्य किसके बराबर होता है, गतिज ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर। सभी बलों के द्वारा किया गया कार्य गतिज ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर। तो गतिज ऊर्जा में परिवर्तन निकाल लेते हैं, हाफ एम का मान दे रखा 500 किलोग्राम, वी फाइनल वेलोसिटी 400 माइनस 100 बटे टाइम, टाइम दे रखा बेटा 60 सेकंड, तो 0 से 0 गया यहां से, छह दूनी बारह बन गया ये 25 बटा छह, और इंटू आपके पास ये आ गया 300, ये वैल्यू आ गया आपके पास में 300। तो यहां से आपके पास आ गया 50, 25 को 50 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 1250 वाट जो है वो शक्ति आ जाएगी। तो W बाई टी सब जानते हैं फॉर्मूला, W कहां से आएगा, काइनेटिक एनर्जी में चेंज से आएगा, टाइम 60 सेकंड, 1 मिनट नहीं रखना है क्योंकि हमें ऐसा यूनिट में कैलकुलेट करना है। एक पंप की शक्ति 400 वाट अंकित है, लेकिन उसकी दक्षता, उसकी एफिशिएंसी तो 75% है। इसका मतलब उसका पी इन तो 100 है, सॉरी 400 वाट है, लेकिन उसका आउटपुट कितना है सर, इसका 75%। बेटा इसका 75% निकालेंगे तो वो 300 वाट आएगा। अब हमें क्या बोला है, हमें उसको 40 मीटर तक ऊंचाई तक भेजना है, तो 10 मिनट में कितना आयतन जो है वो 40 मीटर ऊंचाई तक लिया जाएगा। तो हम यहां से देखो P बराबर होता है बेटा work done upon time, that is D W by D T. तो यहां से हम क्या करेंगे, देखो D सर W का फॉर्मूला यहां पर एम जी एच है बेटा, हमें ग्रेविटी के अगेंस्ट वर्क डन करना है। तो देखो यहां से बेटा D M by D T हम कैलकुलेट कर लेते हैं, D M by D T आ जाएगा P upon G H. Sir P कितना, 400 ले या 300 बेटा है उसकी एफ, उसका नेट तो 400 है लेकिन वो काम तो 300 का ही कर रहा है, तो 300 बटा जी, जी की वैल्यू 10, एच की वैल्यू बेटा एच 40 मीटर तक ऊपर लेके जाना है, तो ये आपके पास आ जाएगा आपके तीन बटा चार, तो D M by D T. तो ये क्या आया बेटा, ये आया किलोग्राम प्रति सेकंड। ध्यान से देखो D M by D T, तो एक सेकंड में तीन बटा चार किलोग्राम लेके जाएगा, तो बेटा एक मिनट में कितना लेके जाएगा सर, एक मिनट में लेके जाएगा तीन बटा चार इंटू साठ, तो ये बन गया आपके पंद्रह चौक साठ, ये पैंतालीस किलोग्राम प्रति मिनट। हमें पूछा क्या है, 10 मिनट, तो बेटा 10 मिनट में कितना सर, 10 मिनट में पानी का द्रव्यमान जाएगा 450 किलोग्राम। बेटा 450 किलोग्राम, तो बेटा आयतन कितना हो जाएगा 450 में, हमें पूछा इसका आयतन, तो जाहिर सी बात है आयतन बराबर V बटे रो, 450 बटे हजार, तो 0.45 मीटर क्यूब जो है वो आयतन इसका हो जाएगा। 450 में 1000 का भाग देंगे तो बन जाएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर 34, एक खिलौना बंदूक में के स्प्रिंग कांस्टेंट की एक स्प्रिंग लगी हुई है और हम उसको ऐसे दबा रहे हैं, एक्स डिस्टेंस दबा रहे हैं और फिर उसको ट्रिगर कर रहे हैं, तो बताओ वो कितना ऊपर जाएगा। तो जाहिर सी बात है हाफ के एक्स स्क्वायर, हाफ के एक्स स्क्वायर, और ये कितना ऊपर जाएगा, ये आपके हो जाएगा एम जी एच। तो यहां से देखो जो आप वर्क डन करेगा वो वर्क डन ही तो एनर्जी में कन्वर्ट होगा, तो हाफ के एक्स स्क्वायर, तो यहां से आपके पास वैल्यू आ जाएगी एम जी एम जी एच। तो एच की वैल्यू कितनी बन गई बेटा, एच की वैल्यू बन गई x square, sorry K x square upon two M G, K x square upon two M G, option number third. ये इस तरह से कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी अपन ने लगा दिया। अगला क्वेश्चन देखिए, 35 क्वेश्चन में बोला है कि इधर 5 केजी का मास अटैच है, इधर 2 केजी का मास अटैच है। जब हम इसको फ्रीली ऐसे छोड़ेंगे तो नीचे आएगा, नीचे आएगा, नीचे आएगा, और एक कंडीशन स्प्रिंग में जब एक्सटेंशन होगा, एक कंडीशन ऐसी होगी जब 2 केजी भी ऊपर की तरफ चलने लग जाएगा। तो हमें पूछा है कि बताओ जब ये 2 केजी ऊपर की तरफ चलने लगेगा उस समय इस 5 केजी का वेलोसिटी कितना है। तो देखिए जब 2 केजी जस्ट ऊपर चलने की कंडीशन में होगा उस समय देखो यहां पर ध्यान से देखो, इधर ये स्प्रिंग नीचे की तरफ के एक्स लगाएगी बेटा, बिल्कुल लगाएगी। तो बेटा यहां पर ये के एक्स इधर लगेगा, और यही के एक्स इधर लगेगा, वो टेंशन फोर्स में कन्वर्ट हो जाएगा के एक्स। तो के एक्स और इधर की तरफ नीचे की लग रहा है एम जी ट्वेंटी। तो जब वो चलने की स्थिति में होगा उस समय एग्जैक्ट के एक्स की वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, 20 के। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू हो जाएगी 20 बटा के, के आपको दे रखा 40, एक्स की वैल्यू आ गई एक बटा दो। इसका मतलब उस समय स्प्रिंग कितना, अ, कम मतलब जो है वो एलोंग हो गई एक बटा दो मीटर। अब हम क्या करेंगे, इस पर लगा देंगे work energy theorem. Work energy theorem कैसे लगाएंगे, इस पर दो जने वर्क कर रहे हैं, एक तो ग्रेविटेशन फोर्स वर्क कर रहा है और एक स्प्रिंग फोर्स वर्क कर रहा है। तो देखो बेटा, gravitation force M G X minus spring force half K X square equals to half M V square, half M V square minus zero, क्योंकि इनिशियल वेलोसिटी इसकी क्या थी, जीरो थी। तो यहां से बेटा, यहां से हम पहले सबसे क्या करते हैं, दो से मल्टीप्लाई कर देते हैं इसको। दो से मल्टीप्लाई करने पर ये two M G X minus K X square बराबर एम वी स्क्वायर। और जब बेटा इसको यहां से एम की वैल्यू, एम की वैल्यू हमें दे रखी है फाइव के जी, जी की वैल्यू टेन है, एक्स की वैल्यू हमने कैलकुलेट कर ली वन बाई टू। जब ये सारी वैल्यू रखेंगे तो बेटा v का जो आंसर आएगा, जब इसको सोल्व करेंगे तो v आपके पास आ जाएगा two root two metre per second. Okay बेटा, तो ये आप आसानी से सोल्व कर सकते हैं। अब देखिए पार्ट बी, इसमें आपको चालीस, अ, पंद्रह सवाल दे रखे थे, तो आपको कोई दस सवाल जो है वो जो आपको इजी लगते हैं वो आपको अटेम्प्ट करने थे। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन थर्टी सिक्स, एम मास का एक ऑब्जेक्ट है वो अल्फा एंगल पर प्रोजेक्ट किया गया, तो बताओ जब वो मैक्सिमम हाइट तक चला गया तो कितना वर्क डन करना पड़ा ग्रेविटी के द्वारा। तो देखो जब ये मैक्सिमम हाइट पे चला गया यहाँ पर, तो बेटा मैक्सिमम हाइट ये हो गई। सर मैक्सिमम हाइट होती कितनी है, मैक्सिमम हाइट होती है U square sine square theta upon two G. Okay sir gravitation force, बेटा ग्रेविटेशन फोर्स तो नीचे की तरफ लग रहा है ना एम जी, बिल्कुल सही बात है सर। तो वर्क डन हो जाएगा एम जी और ये रहा H U square sine square alpha upon two G. बेटा एफ वर्क डन का फॉर्मूला क्या होता है, एफ एस कोस थीटा। तो ध्यान रखो यहाँ कोस थीटा की वैल्यू एक सौ अस्सी, क्योंकि ऑब्जेक्ट ऊपर जा रहा है और फोर्स नीचे की तरफ लग रहा है, तो कोस एक सौ अस्सी, सर कोस वन एटी हो गया माइनस का वन, क्या हो जाएगा माइनस का वन। और अगर माइनस का वन हो जाएगा तो यहाँ बताओ ओवरऑल माइनस आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, बिल्कुल आ जाएगा सर। जी से जी क्या हो जाएगा कैंसिल। ध्यान से देखो ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है वो आपके सही हो जाएगा। बिल्कुल सिंपल सा सवाल था, एच कैलकुलेट करना था, एच का फॉर्मूला आपको याद है, एम जी एच लगाना था बस। आपको बोला है कि पोटेंशियल एनर्जी इतनी दे रखी है, तो बताओ ए और बी कांस्टेंट है, तो बताओ एक्स क्या होगा जब इक्विलिब्रियम। तो बेटा आप सब जानते हैं इक्विलिब्रियम की कंडीशन, इक्विलिब्रियम की कंडीशन है D U by D X को जीरो करना। तो पहले इस यू को मैं ऐसे लिख देता हूं, यू बराबर ए एक्स की घात माइनस चार बी एक्स की घात माइनस दो। और अब हम कर लेते हैं d u by d x पहले सोल्व। बेटा d u by d x जब सोल्व करेंगे तो माइनस चार आगे आ जाएगा और एक्स की घात माइनस पाँच बचेगा, माइनस माइनस आगे आ जाएगा दो बी एक्स की घात माइनस तीन बचेगा। तो मैं इसको जरा ढंग से लिख दूं, माइनस चार ए एक्स की घात माइनस पाँच, तो इसको बराबर जीरो के कर देते हैं डायरेक्ट, चलो जीरो के बराबर कर देते हैं। अब बताओ क्या होगा सर, ये इधर चला जाएगा तो ये बन जाएगा फोर ए एक्स की power minus five equals to two b x की पावर माइनस थ्री। क्या करें सर, बेटा इस एक्स की पावर माइनस फाइव को इधर लेके जा, एक्स की पावर प्लस फाइव हो जाएगा, फाइव माइनस थ्री एक्स की पावर टू। तो क्या बना देख, four a upon two b equals to x की power two, five minus three two. Sir ये कट जाए, बिल्कुल कट रहा है दो बार, तो ये बन जाएगा टू ए बाई बी और ये इधर आ जाएगा रूट, एक्स का स्क्वायर इधर आ जाएगा रूट। तो ऑप्शन नंबर सेकंड आपके सही हो जाएगा बेटा। अब बोला देखो, एक जल की बूंद एच ऊंचाई से गिरती है, एच हाइट से गिर रही है, फिर बोल रहा है कि वो एयर के रेजिस्टेंस की वजह से टर्मिनल वेलोसिटी प्राप्त कर लेती है जब वो तीन एच बटा चार नीचे गिर रही है, मतलब जमीन से अभी भी वो कितनी ऊपर है, एच बाई फोर ऊपर है, तो उस केस में उसकी वेलोसिटी कांस्टेंट हो जाती है। अब वेलोसिटी कांस्टेंट होने का मतलब काइनेटिक एनर्जी बढ़ना क्या हो गई, बंद हो गई। और अगर काइनेटिक एनर्जी बढ़ना बंद हो गई तो जाहिर सी बात है काइनेटिक एनर्जी कांस्टेंट हो गई। तो आपको कौन से ऑप्शन में काइनेटिक एनर्जी कांस्टेंट दिखाई दे रही है एच बाई फोर पर? सर ऑप्शन नंबर टू के अंदर। Potential energy, potential energy continuously घटेगी, जब एच जीरो होगा तो पोटेंशियल एनर्जी जीरो हो जाएगी। एग्जाम्पलर का क्वेश्चन था। अब देखें यहाँ आपको पूछा है दो ऑब्जेक्ट है मास एम मास एम के दो स्ट्रिंग है, वो दोनों एक ही कांस्टेंट वेलोसिटी से चक्कर लगा रहे हैं, तो बताओ टी वन और टी टू का रेशियो। तो देखो बेटा क्या ये टी टू इधर लगेगा, बिल्कुल, और ध्यान से देखो टी टू यहाँ पर भी लगेगा और टी वन यहाँ लगेगा। तो अगर मैं इस ऑब्जेक्ट के लिए टी टू लिखूं कि सर सेंट्रीपिटल फोर्स, तो टी टू बराबर m omega square two L, इसकी लेंथ आपको एल दे रखी है बेटा प्रत्येक की, तो ये लेंथ टू एल हो जाएगी, बिल्कुल सही है सर। तो टी टू बन गया बेटा two m omega square L, ठीक है, टी टू बन गया two m omega square L. T one क्या बनेगा सर, इसके लिए, इसके लिए सेंट्रीपिटल फोर्स क्या होगा, इसके लिए सेंट्रीपिटल फोर्स होगा T one minus T two. देखो ध्यान से बेटा, इसके लिए सेंट्रीपिटल फोर्स क्या होगा, T one minus T two, T one इधर लग रहा है, टी टू इधर लग रहा है, T one minus T two equals to m omega square L, इसका रेडियस एल ही है बेटा, तो T one equals to m omega square L plus T two, T two की value two m omega square L, तो ये बन गया टी वन बराबर तीन m omega square L, T one by T two तीन बटा दो, हमें यही पूछा था, भाग दे देंगे बन जाएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, एक सौ पचास मीटर की रेडियस दे रखी है, बोला है कि गाड़ी को बिना फिसले मैक्सिमम वेलोसिटी कितनी होनी चाहिए, फ्रिक्शन कोएफिशिएंट, सीधा सा कॉन्सेप्ट है V maximum equals to root mu R G.
रूट म्यू, म्यू की वैल्यू 0.6, आर की वैल्यू 150 और जी की वैल्यू 10। तो ये बेटा आपके बन जाएगा 6 और ये 900 आ जाएगा, 900 मतलब रूट तीस, सॉरी तीस मीटर पर सेकेंड। एम मास का एक ऑब्जेक्ट है, वो यहाँ से गिरना स्टार्ट होता है और वो यहाँ तक आता है। तो आपसे पूछा यहाँ जब आएगा तो बताओ इसका वेलोसिटी कितना होगा। तो बेटा यहाँ से जब ये नीचे गिरा तो क्या चीज हुई बेटा, इसकी पोटेंशियल एनर्जी में कमी हो गई। पोटेंशियल एनर्जी में कितनी कमी हो गई, कितनी हाइट कम हो गई। देखो ये लेंथ इसकी एल है, तो अगर ये लेंथ इसकी एल है बेटा और ये एंगल अल्फा है, तो बेटा ये लेंथ हो जाएगी एल साइन अल्फा। इसका मतलब वो कितना नीचे आया, एल साइन अल्फा नीचे आया। तो बताओ पोटेंशियल एनर्जी में कितना इंक्रीमेंट डिक्रीज हुआ कि सर पोटेंशियल एनर्जी होगी M G into L sine alpha, M G into L sine alpha. और यही पोटेंशियल एनर्जी में जो डिक्रीज हुआ वही तो काइनेटिक एनर्जी में इंक्रीज हुआ, वही तो काइनेटिक एनर्जी में इंक्रीज हुआ। तो लॉस इन पोटेंशियल एनर्जी, स्थितिज ऊर्जा में कमी बराबर गतिज ऊर्जा में वृद्धि। तो यहाँ से एम से एम कैंसिल हो जाएगा और ये वी की वैल्यू जब सोल्व करेंगे तो आपके आ जाएगी root two G L sine alpha, root two G L sine alpha. ये बन जाएगा question number 41। Question number 42। अब देखिए ये क्वेश्चन में क्या बोला है कि जब ये ऑब्जेक्ट ऐसे मोशन करते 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 यहां पर आ गया तो इसकी velocity root seven G R है। तो बताओ ये एच हाइट कितनी होगी। तो बेटा जाहिर सी बात है अगर ये रूट सेवन जी आर है तो हमारे पास एक इक्वेशन है वेलोसिटी की, v बराबर वी स्क्वायर बराबर U square minus two G L one minus cos theta. या एल का मतलब आर है बेटा, एल का मतलब क्या है यहाँ पर आर, रेडियस। तो देखो आपको ये वेलोसिटी दे रखी है रूट सेवन जी आर, तो जब यहाँ रूट सेवन जी आर रखेंगे तो जब इसको सोल्व करेंगे तो यू आ जाएगा बेटा root nine G R. U क्या आ जाएगा बेटा, यू की वैल्यू आएगी root nine G R. Sir U root nine G R आ गया, फिर क्या करें तो बेटा अगर यहाँ velocity root nine G R है, रूट नाइन जी आर है, तो ये वेलोसिटी आई कहाँ से सर, ये जो पोटेंशियल एनर्जी थी वही काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हुई। Sir potential energy M G S थी वही काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो गई, half M V square, V square मतलब नाइन जी आर, तो एम से एम कैंसिल हो गया और एच की वैल्यू आपके पास आ जाएगी बेटा नाइन आर बाई टू, जी से जी कैंसिल हो जाएगा बेटा, तो नाइन आर बाई टू कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है, वन। तो सिंपल है, सर्कुलर मोशन से ये वेलोसिटी दे रखी थी, ये वेलोसिटी निकाल लो इस इक्वेशन से, इनिशियल वेलोसिटी निकाल लो, ये वेलोसिटी निकाल के जो कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी को जो है वो लगा दो। 43। अब आपको बोला है कि एक सर्कुलर मोशन है उसमें मैक्सिमम और मिनिमम टेंशन का रेशियो जो है वो फाइव रेशियो थ्री है, तो बताओ उसकी वेलोसिटी क्या है। तो बेटा टी मैक्सिमम और टी मिनिमम, बेटा टी मैक्सिमम टी मिनिमम कितना होता है सर, टी मैक्सिमम होता है एम वी स्क्वायर बटे R plus M G. T minimum कितना होता है एम वी स्क्वायर बटे आर माइनस एम जी।
नोट्स में जरूर लिखा होगा ये चीज। टेंशन का फॉर्मूला आप सबको पता है, M V square R, M V square बटे R plus M G cos theta, cos theta maximum plus one, cos theta minimum minus one, minus रख दिया। और अब हमें ये रेशियो दे रखा है फाइव रेशियो थ्री, अब हमें ये रेशियो दे रखा है फाइव रेशियो थ्री। अब बेटा देखो आपको यहाँ पर रेडियस दे रखी है, देखो एम से एम कैंसिल हो जाएगा, कांस्टेंट आकर कॉमन आकर कैंसिल हो जाएगा, तो वी स्क्वायर बटे आर जी वी स्क्वायर। तो आपको वेलोसिटी निकालनी है, जी का मान आपको 9.8 रखना है, और जब इसको सोल्व करेंगे तो ये आपके पास आंसर आ जाएगा रूट का 98। मैं इक्वेशन लिख देता हूँ, यहाँ से क्या बनेगी, ये इक्वेशन बनेगी V square by R plus G upon V square R minus का G equals to five by three. Cross multiply करके आपको इसको सोल्व करना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर 44, सेकंड की जो आपका जो हैंड है, सेकंड हैंड घड़ी की सेकंड की सुई, उसकी लेंथ 2 सेंटीमीटर है, तो बताओ इसकी जो पिन है उसकी टिप में 15 सेकंड में कितना चेंज होगा। सबसे पहले देखो 15 सेकंड में आएगा कहां पर, मान लो ये यहां पर था सेकंड की सुई, तो ये यहां आ गया, तो देखो जो वेलोसिटी यहां होगी वही तो वेलोसिटी यहां होगी, जो वेलोसिटी यहां वही वेलोसिटी यहां, तो चेंज इन वेलोसिटी कितनी हुई, तो चेंज इन वेलोसिटी का फॉर्मूला हो जाएगा two V sine theta by two. याद हो आपको वेक्टर का सब्ट्रैक्शन, अगर दोनों वेक्टर सेम है, दोनों वेक्टर्स का मैग्नीट्यूड सेम है, तो two V sine theta by two. Sir V कितना है, वी तो याद करना है, तो बेटा सेकंड की सुई की वेलोसिटी कितनी होगी सर, एक चक्कर लगाने में टू पाई आर, आर का मान दे रखा बेटा 2 सेंटीमीटर डिवाइड बाई एक सेकंड, 60 सेकंड में एक चक्कर लगा लेती है, तो टू पाई आर ये बन गया आपके पाई बाई फिफ्टीन, तो बेटा v की वैल्यू पाई बाई फिफ्टीन, तो देखो डेल्टा v बराबर two pi by fifteen into sine, sine ninety by sine ninety by two, sine forty five one by root two, और वन बाई रूट टू मतलब रूट टू ऊपर चला जाएगा, तो root two pi upon fifteen centimetre per second. हमने मीटर में कन्वर्ट ही नहीं किया था क्योंकि सारे ऑप्शन किसमें थे, सारे ऑप्शन सेंटीमीटर में थे। तो ये वाला कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, अगर दोनों वेक्टर सेम है तो उनका सब्ट्रैक्शन का फॉर्मूला ये बनेगा। फिर बोला एक कार जो है वो 500 मीटर रेडियस की सड़क पर 50 मीटर पर सेकंड की चाल से चल रही है और अपनी चाल 5 मीटर पर सेकंड के एक्सीलरेशन से बढ़ा रही है। इसका मतलब आपको 80, ध्यान रखना ये क्या दे रखा है, ये आपको दे रखा है 80, 80 की वैल्यू दे रखी है 5, और पूछा क्या है कि कार का एक्सीलरेशन पूछा, इसका मतलब वो नेट एक्सीलरेशन पूछना चाह रहा है। तो बेटा एसी निकालो, एसी निकालेंगे वी स्क्वायर बटे आर से, एसी वी स्क्वायर बटे आर, वी स्क्वायर 50 का स्क्वायर बटे आर 500। जब इसको सोल्व करेंगे तो ये वैल्यू भी आपके 5 आ जाएगी। तो बताओ आपको पता है नेट एक्सीलरेशन का formula A C square plus A T square, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। ये जो आपको दे रखा है ना 5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, एक्चुअल में ये क्या है, ये ए टी है, ये आपके टेंजेंशियल एक्सीलरेशन दे रखा है और वो पूछना चाह रहा है नेट एक्सीलरेशन आपसे, तो ऐसी कैलकुलेट करके फिर इसको सोल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर 46, एक सवाल सीधा सा है, एंगुलर एक्सेलरेशन क्या होगा अगर वो उसका ओमेगा जो है वो कांस्टेंट है। अगर ओमेगा उसका कांस्टेंट है तो जाहिर सी बात है alpha equals to d omega by d t, ये वाली वैल्यू आपके जीरो आ जाएगी, तो एंगुलर एक्सेलरेशन जीरो हो जाएगा। अब बोला है कि एक सड़क है जिसका त्रिज्या आर है, रेडियस आर है, उसकी सड़क की चौड़ाई बी है। तो देखो कैसे, ये एक सड़क है, सड़क की चौड़ाई बी है, ये बी है सड़क की चौड़ाई, रोड की जो लेंथ है वो विड्थ जो है वो इतनी है। अब बोला उसका जो बाहर वाला किनारा वो एच हाइट ऊपर उठा हुआ है, एच हाइट ऊपर उठा हुआ है, सॉरी बी ऊंचाई पर ऊपर उठा हुआ है, ये बी ऊंचाई पर ऊपर उठा हुआ है, ठीक है। तो आपसे पूछा है कि सुरक्षित मोड़ अगर पार कर ले, अच्छा एच सॉरी एच हाइट ऊपर उठा हुआ है, तो बोला है कि सुरक्षित मोड़ पार करने के लिए बताओ क्या होगा। तो बेटा जाहिर सी बात है, आपको पता है टेन थीटा का फॉर्मूला, टेन थीटा का फॉर्मूला होता है आपके पास में वी स्क्वायर बटे आर जी, लेकिन इस डायग्राम से देखो तो वी स्क्वायर का टेन थीटा का फॉर्मूला हो जाएगा एच बटा बी, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो बताओ यहां से हमें एच ही तो निकालना है, तो एच की वैल्यू क्या आ जाएगी, एच की वैल्यू हो जाएगी वी स्क्वायर बटे आर जी। इस बी को इधर लेके जाओ, एच की वैल्यू हो जाएगी। तो ये आपके कौन सा ऑप्शन मैच करा बेटा, सेकंड ऑप्शन। बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर 48, बढ़िया सवाल है ये। सवाल बोला है कि ये एक कटोरा है, वो अपने इस एक्सिस के चारों ओर ऐसे रिवॉल्व कर रहा है, ऐसे रिवॉल्व कर रहा है, ठीक। तो अब पूछा है कि ये ऑब्जेक्ट यहीं रहना चाहिए थीटा एंगल बनाकर। तो जाहिर सी बात है, आप खुद सोचो जब ये कटोरा ऐसे मूव करेगा तो ये ऑब्जेक्ट अगर यहीं रहेगा तो ये कटोरे के साथ साथ ही मूव करेगा, और कटोरे के साथ साथ मूव करेगा तो ये हम अगर इसको देखें तो हमें ऐसा लगेगा ना ये कटोरे के साथ साथ सर्कुलर मोशन कर रहा है। बिल्कुल सर सर्कुलर मोशन करेगा, ये सर्कुलर मोशन। अब अगर ये सर्कुलर मोशन करेगा तो देखो ये आर है बेटा, ठीक है, तो ये इसकी रेडियस बन जाएगी, ये इसकी रेडियस होगी, और इस रेडियस की वैल्यू होती है आर साइन थीटा। कितनी हो जाएगी, आर साइन थीटा। तो बेटा हम यहाँ दो इक्वेशन बनाएंगे, एक तो इस पर नॉर्मल रिएक्शन लगेगा एन, तो एन के दो कंपोनेंट होंगे, एक इधर और एक इधर। देखिए ये कंपोनेंट हो जाएगा एन साइन थीटा, ये किसको बैलेंस करेगा, सॉरी एन कोस थीटा बेटा, ऊपर की तरफ कंपोनेंट क्या बन जाएगा एन कोस थीटा, और नीचे की तरफ एम जी, ये इसको बैलेंस करेगा। और एक बेटा एन का इधर कंपोनेंट बन जाएगा एन साइन थीटा, जो किसको, जो सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड करवाएगा एम ओमेगा स्क्वायर आर। तो बेटा यहां से अगर मैं लिखूं N sine theta equals to M omega square R, R की वैल्यू आर साइन थीटा, तो बेटा sine theta sine theta cancel, N की वैल्यू आ गई एम ओमेगा स्क्वायर आर। दूसरा है N cos theta, N cos theta बेटा एम जी, तो बेटा दोनों को डिवाइड कर दो, जब दोनों को डिवाइड करेंगे तो एम से एम मर गया, one by cos theta equals to M से M cancel, omega square R by G. तो बेटा जब इसको यहां से सोल्व करेंगे तो ओमेगा की वैल्यू आ जाएगी आपके G by R cos theta, ये रूट में।
ये आपके आंसर आ जाएगा। तो इसका कौन सा ऑप्शन आपके सही हो जाएगा? Root g by R cos theta. Question number 49, question में बोला है कि आप इसको यहां पर कितनी मिनिमम वेलोसिटी दो कि ये यहीं से ऑब्जेक्ट को छोड़कर मतलब ऐसे चला जाए ऐसे। तो बेटा जाहिर सी बात है अगर ये यहां नहीं छोड़ता तो ये ऐसे सर्कुलर मोशन करता कि नहीं करता? बिल्कुल करता सर। तो बेटा एम जी नीचे लगेगा, बिल्कुल लगेगा सर। एन ऊपर लगेगा, बिल्कुल लगेगा सर। और जब ये सर्कुलर मोशन करता तो इसका सेंटर यहाँ होता, बिल्कुल होता सर। और अगर सेंटर यहाँ होता तो बेटा सेंट्रीपिटल फोर्स क्या लिखता सर? सेंट्रीपिटल फोर्स तो मैं लिखूंगा एम जी माइनस एन, और इसको मैं किसके बराबर कर दूंगा? एम वी स्क्वायर बटे आर के बराबर। इस डायग्राम के अनुसार अगर आप देखो centripetal force M G minus N है, लेकिन हमें पता है कि centripetal force M V square बटे आर। अब वो बोल रहा है कि वो वहीं से छोड़ दे, अगर इस कण को यहीं से छोड़ दे तो बेटा एन की वैल्यू क्या हो जाएगी? जीरो। एन जीरो कर दो बेटा, और एन जीरो करते एम से एम मर जाएगा और वी की वैल्यू आ जाएगी root g R, root g R, option number third. Last question. अब बोला है कि एक पार्टिकल है वो वर्टिकल सर्कल में चल रहा है, और बोला है कि जब वो 30 डिग्री एंगल और 45 डिग्री पर चला जाता है, थर्टी, 30 डिग्री एंगल बनाएगा यहाँ से 30 डिग्री एंगल, फिर यहाँ बनाएगा वो 45 डिग्री एंगल, ये 45 डिग्री एंगल। तो आपसे पूछा है कि टेंशन, मुझे बताओ टेंशन का फॉर्मूला क्या होता है सर? टेंशन का फॉर्मूला होता है एम वी स्क्वायर बटे R plus M g cos theta. तो जैसे जैसे ऊपर जाएगा वैसे वैसे थीटा बढ़ेगा, और आपको पता है थीटा बढ़ता है तो कोस थीटा कम होता है, बिल्कुल सर कम होता है, और वेलोसिटी भी तो कम होती है, बिल्कुल होती है सर, वेलोसिटी भी कम। तो बेटा जब दोनों चीजें कम हो रही है तो जाहिर सी बात जैसे जैसे ऊपर जाएगा, यहाँ टेंशन है टी टू, यहाँ टेंशन है टी वन, तो कौन सा टेंशन ज्यादा होगा बेटा? सर नीचे वाला टेंशन ज्यादा होगा। जैसे जैसे ऊपर जा रहे हैं वेलोसिटी कम हो रही है, थीटा भी कम हो रहा है, मतलब कोस थीटा कम हो रहा है, तो T one greater than T two. तो ये इस तरह से हमने माइनर टू जो आपका जो टेस्ट सीरीज था वो हमने सोल्व किया। आई होप आपको सारे क्वेश्चन आपने अच्छे से समझ लिए होंगे। धन्यवाद, जय हिंद, जय CLC.